हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा YouTube education channel PRADEEP EDUFUN में, जिसमें कि हम आपके लिए लेकर के आते हैं इंग्लिश वोकेबुलरी से रिलेटेड पाँच ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड्स जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो आज क्या वो पाँच इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं हम आपके लिए लेकर के आए हैं। ये Part-10 है हमारा इंग्लिश वोकेबुलरी सीरीज़ का। तो आइए देख लेते हैं हमारा पहला वर्ड क्या है। First word is fraternity. Fraternity मतलब भाईचारा, यानी कि हमारे देश में क्या है कि भाईचारा बहुत चलता है। तो इस तरीके से हमने एक इमेज लगाया है यहाँ पर, इमेज के थ्रू आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पर भाईचारा दिखाया गया है। तो फ्रेटर्निटी वर्ड यहाँ पर हमने यूज़ किया है। और हमने इसका सेंटेंस कैसे बनाया देखिए, Indians believe in liberty, equality and fraternity. मतलब भारतीय लोग क्या विश्वास करते हैं, एक तो आज़ादी में, समानता में और भाईचारे में। यानी कि हमारा देश क्या है एक तरीके से भाईचारा, यानी कि सभी धर्मों के अलग-अलग धर्मों के लोग यहाँ पर एक साथ रहते हैं, तो हमारे देश में सबसे ज़्यादा भाईचारा देखने को मिलता है। तो यही हमारे देश को और अन्य देशों से अलग बनाता है। तो हमारा word is fraternity. Next word देख लेते हैं। Next word is alacrity. Alacrity मतलब तत्परता, यानी कोई ऐसा काम जो आपने तुरंत उसको कर दिया है तो उसको हम बोलेंगे एलेक्रिटी, यानी तत्परता। यहाँ पर हमने एक इमेज दिखाया है। इमेज में हमने क्या दिखाया है कि एक कोई लड़की है, उसको कोई इन्विटेशन मिला है तो उसने तुरंत उसको एक्सेप्ट कर लिया है, यानी कि उसने तत्परता दिखाई उस काम को करने के लिए। तो सेंटेंस हमारा क्या है, she accepted the invitation with the alacrity, यानी कि उसने तत्परता यानी कि तुरंत उसने इन्विटेशन को एक्सेप्ट कर लिया है। नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं। Next word is patronage. Patronage मतलब संरक्षण देना, यानी कि किसी को सुरक्षा देना, तो उसको हम बोलते हैं पैट्रनेज। तो यहाँ पर हमने इमेज दिखाया है, देखिए ओल्ड हिस्ट्री में हमने दिखाया है यहाँ पर कि जहांगीर, जहांगीर जैसे कि आपने सुना होगा, ये सबसे ज़्यादा संरक्षण देते थे, यानी कि ये आर्ट्स यानी कि जो कला से संबंधित था, यानी कि पेंटिंग को इन्होंने बहुत बढ़ावा दिया। तो इसलिए इन्होंने अपने जितने भी यहाँ पर इनके जो कल पेंट पेंटर थे, यानी कि जो पेंटिंग में इंटरेस्ट रखते थे, उन सबको संरक्षण प्रदान किया। तो यहाँ पर हमने इमेज में दिखाया भी ऐसा कि यहाँ पर संरक्षण दिया करते थे। और अपने इनके यहाँ पर ही यानी कि जो काल था ना जिसमें पेंटिंग सबसे ज़्यादा होती है, तो वो इनके काल में जहांगीर के समय में चरम उत्कर्ष यानी कि टॉप में था वो। तो हमने सेंटेंस क्या बनाया, Jahangir had protected many artist for the patronage of art, यानी कि कला के संरक्षण के लिए जहांगीर ने बहुत सारे कलाकारों को संरक्षण यानी कि सुरक्षा प्रदान करी थी। नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं। Next word is congregate. Congregate मतलब एकत्रीकरण। यहाँ पर एकत्रीकरण से मतलब है जो धार्मिक सभाओं के लिए एकत्रीकरण होता है उसको हम बोलते हैं कॉन्ग्रीगेट। कॉन्ग्रीगेट यहाँ पर हमने दिखाया, देखो गंगा रिवर है। गंगा रिवर में क्या होता है कि जब हमारे यहाँ पर कुंभ मेला लगता है या किसी अन्य पर्वों पर भी गंगा के पास यानी गंगा नदी में आकर के बहुत सारे लोग स्नान करते हैं, तो यानी कि एक ये धार्मिक सभा है, उनके लिए एकत्रीकरण होता है भारतीयों का। तो यहाँ पर हमने सेंटेंस क्या बनाया, सेंटेंस है many Indians congregate at the bank of Ganga for their religious rites, यानी कि बहुत सारे भारतीय लोग एकत्रीकरण या इकट्ठा होते हैं गंगा नदी के किनारे अपने धार्मिक कर्मकांडों को पूरा करने के लिए।
Next word is proponent. Proponent मतलब समर्थक। अब यहाँ पर हमने इमेज लगाया, इमेज के थ्रू हमें क्या आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि गांधी जी क्या थे? समर्थक थे। किसके समर्थक थे? अहिंसा के और ट्रुथ के, यानी कि सच के। तो यहाँ पर इन्होंने बहुत सारे आंदोलन चलाए थे, जिस आंदोलन में से एक था सत्याग्रह। तो सत्याग्रह का हमने एक इमेज यहाँ पर लगाया है, जिसके थ्रू हम दिखा रहे हैं कि गांधी जी क्या कर रहे हैं, सत्याग्रह के समर्थक हैं। तो सेंटेंस हमने क्या बनाया है, Gandhi ji was the first proponent of satyagraha, यानी गांधी जी क्या थे, प्रथम ऐसे व्यक्ति थे जो कि सत्याग्रह का समर्थन करते थे। तो इस तरीके से हमने पाँच ये हमारे इंपॉर्टेंट वर्ड थे, ये हमने पढ़े। अब लास्ट में हम इनको क्या करते हैं, रिवीजन कर लेते हैं एक बार। रिवीजन मतलब इनको पिक्चर के थ्रू आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये वाला इमेज हमको क्या बताता है, ये हमें दिखा रहा है भाईचारा। आप ट्राई कीजिए कि यहाँ पर है। और ये वाला हमारा इमेज बता रहा है हमको एकत्रीकरण, यानी कि धार्मिक सभाओं के लिए इकट्ठा हो रहे हैं लोग। और ये हमारा इमेज दिखा रहा है यहाँ पर गांधी जी क्या है, समर्थक हैं किसके, सत्याग्रह के। और यहाँ पर ये इमेज हमको क्या दिखा रहा है, संरक्षण दिखा रहा है कि जहांगीर ने संरक्षण प्रदान किया था बहुत सारे कलाकारों को। और यहाँ पर क्या है, तुरंत उसने किसी एक इनविटेशन को एक्सेप्ट कर लिया। अब आप ट्राई कीजिए स्क्रीन पॉज करके कि आप कौन-कौन से वर्ड को रिकॉल कर सकते हैं। अभी हम इनको देख लेते हैं। फाइनल हमने क्या वर्ड था, एलेक्रिटी। एलेक्रिटी मतलब तत्परता दिखाया, और फ्रेटर्निटी मतलब भाईचारा हो गया, और हमारा क्या था, और पेट्रोने पेट्रोनेज ये हमारा संरक्षण हो गया, और प्रोपोनेंट मतलब समर्थक हो गया, कॉन्ग्रीगेट मतलब एकत्रीकरण होना। तो ये थे हमारे कुछ पांच इंपॉर्टेंट वर्ड। अब आप भी आप ट्राई कीजिए इनको, इन पांच वर्ड से अलग-अलग कुछ सेंटेंस बनाने की कोशिश कीजिए, और इससे आप ट्राई कीजिए एक पैराग्राफ लिखना है कुछ आपको, आजकल जो भी चल रहा है उसको लेकर के आप एक न्यूज़ थोड़ा बना सकते हैं, अपना कुछ आर्टिकल लिख सकते हैं। तो ये वर्ड आप तभी रिकॉल कर पाएंगे। तो ये थे हमारे पांच इंपॉर्टेंट वर्ड। ऐसे ही हम वर्ड बीच-बीच में आपके लिए पांच इंपॉर्टेंट वर्ड लेकर के आते रहेंगे। और आपको हमारा प्रयास पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने ज़रूरतमंद फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। तो thanks for watching.